हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to post RSS feeds to WordPress. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप RSS बाय pabbly, जो कि pabbly का एक फीचर है, और WordPress को कनेक्ट कर सकते हैं कि जैसे RSS पे कोई नई फीड ऐड होगी तो ऑटोमेटिकली WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। तो आज मैंने एग्जांपल लिया है Times of India RSS feeds का। आप चाहें तो कोई और भी RSS feeds का इस्तेमाल कर सकते हैं और हम यूज करेंगे यहाँ पे RSS बाय pabbly, जो कि pabbly का एक फीचर है, जिसकी मदद से हम सारी डिटेल्स कैप्चर करेंगे pabbly Connect के पास RSS feeds की, और फिर वही डिटेल्स का यूज करके WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। और ये पूरी की पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर रहे हैं pabbly Connect की मदद से, RSS बाय pabbly और WordPress के बीच में कनेक्शन, एक integration बना के। तो आप कैसे बना सकते हो उस पूरे automation को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए सेटअप करते हैं कैसा automation RSS और WordPress के बीच में कि जैसी RSS में कोई नई फीड ऐड होगी तो ऑटोमेटिकली वही same feed as a post create हो जाएगी WordPress पे। तो आज मैंने एग्जांपल लिया है Times of India RSS feeds का, आप कोई भी फीड का एग्जांपल ले सकते हैं और एक नई पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं WordPress पे। अब ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट कर रहे हैं pabbly Connect की मदद से, pabbly की एक फीचर RSS बाय pabbly और WordPress के बीच में एक कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह है pabbly का लैंडिंग पेज। pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट एंड इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं post RSS feeds to WordPress. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। वर्कफ्लो बनाने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा automation आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का मेरा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है कि जब भी Times of India RSS feeds, जो कि मैंने एग्जांपल लिया आज के लिए, जैसे ही इसमें कोई नई फीड ऐड होती है स्पोर्ट्स के लिए तो ऑटोमेटिकली सेम फीड को मैं एज अ पोस्ट क्रिएट करना चाहता हूं अपने WordPress के अकाउंट पे। तो इसमें जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी pabbly का एक फीचर जिसे हम कहते हैं RSS बाय pabbly. इसकी मदद से हम Times of India RSS feeds को कनेक्ट करेंगे pabbly Connect से, और जैसे ही यहाँ पे कोई नई फीड ऐड होगी ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स pabbly Connect यहाँ अपने पास कैप्चर कर लेगा RSS बाय pabbly की मदद से, जो कि एक फीचर है pabbly का। तो ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू आइटम इन फीड, और जैसे ही मैं कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, क्योंकि ये इनबिल्ट फीचर है pabbly का, तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा pabbly Connect से। अब जो फीड का यूआरएल है वो यूआरएल हमको ऐड करना है ताकि pabbly Connect पूरी न्यूज अपने पास कैप्चर कर पाए, पूरी फीड अपने पास कैप्चर कर पाए। अब देखिए जो यूआरएल, जो मेरे को न्यूज, जो मेरे को फीड ऐड करनी है वो स्पोर्ट्स के लिए ऐड करनी है। तो मैं जाऊंगा Times of India RSS feeds पे और जो स्पोर्ट्स की न्यूज है इसकी जो फीड है इसमें राइट क्लिक करूंगा और जो इसका लिंक है इसको मैं यहाँ से कॉपी करूंगा। कॉपी लिंक एड्रेस पे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, मैं जाऊंगा pabbly Connect पे, यहाँ पे इसको कर दूंगा मैं पेस्ट। अब देखिए जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली जो भी फीड है उसकी डिटेल्स pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। और जो फीड है ये हर दिन चेंज होती रहती है, इसलिए जो आज की फीड है वो आज रहेगी, जो कल की फीड है वो कल pabbly Connect फिर से अपने पास कैप्चर करेगा। तो क्लिक करते हैं हम save and send test request की बटन पे, और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। और जो आज का टाइटल है वो ये है कि Virat Kohli to miss remaining test against England, Rahul Jadeja back. आप देख सकते हैं आज की जो स्पोर्ट्स न्यूज है वो यहाँ पे कैप्चर हो चुकी है, जो फीड है वो यहाँ पे कैप्चर हो चुकी है। अब इन्हीं डिटेल्स का यूज करके मुझे WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट करनी है। आप देख सकते हैं ये है हमारी फीड का लिंक। जैसे आप इस लिंक को कॉपी करके पेस्ट करेंगे न्यू टैब पे तो सेम फीड पूरी की पूरी न्यूज आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो देखिए पूरी न्यूज यहाँ पे ओपन हो चुकी है और इसका जो लिंक है उस लिंक से हमने फीड यहाँ पे कैप्चर कर लिया pabbly Connect के पास। अब इसी डिटेल्स का यूज करके हमें WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट करनी है। तो जो हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी वो होगी WordPress. अब जो WordPress का अकाउंट है वो मैं कनेक्ट करूंगा pabbly Connect से, तो एक्शन इवेंट हमारा होगा क्रिएट अ पोस्ट। अब जैसे मैं कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, WordPress का अकाउंट मुझे कनेक्ट करना है pabbly Connect से। अब देखिए मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये मेरा WordPress का अकाउंट। अब यहाँ पे मेरे को ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करना है और प्रोवाइड करना है मुझे WordPress का अपना यूजर नेम और पासवर्ड। आपको यहाँ पे अपना WordPress का यूजर नेम और पासवर्ड प्रोवाइड करना है। फिर आता है बेस यूआरएल। अब बेस यूआरएल हमको कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आपको जाना है अपने WordPress के अकाउंट पे। आपके WordPress के अकाउंट का जो यूआरएल है ये यूआरएल आपको कॉपी करना है स्लैश डब्ल्यू पी थ्री तक। इसके बाद का जो पार्ट है वो आप कॉपी ना करें, केवल यही पार्ट कॉपी करें, यही आपका बेस यूआरएल है। इसको कॉपी करके आपको पेस्ट करना है यहाँ पे, और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका WordPress का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा pabbly Connect से। अब ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं, तो मैं क्लिक करूंगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे और क्लिक करूंगा मैं सेव पे, और WordPress का अकाउंट आप देखेंगे कनेक्ट हो जाएगा pabbly Connect से।
और देखिए हमारा WordPress का अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है pabbly Connect से। अब हमको क्या करना है, हमको एक नई पोस्ट क्रिएट करनी है, वो भी सेम फीड पे। तो पोस्ट टाइम हम रखेंगे पोस्ट ही। इसके बाद आता है पोस्ट का टाइटल और पोस्ट का कंटेंट। अब ये डिटेल्स हमको यहाँ पे फिल करनी है। अब किस टाइटल पे हम नई पोस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, वही टाइटल पे क्रिएट करना चाहते हैं जिसकी डिटेल्स हमने कैप्चर करी है हमारी फर्स्ट स्टेप में, मतलब RSS बाय pabbly की मदद से। जो RSS feed हमने कैप्चर करी थी उन्हीं डिटेल्स का यूज करके मुझे WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट करनी है। और जो टॉपिक मैंने लिया था वो टॉपिक मैंने लिया था स्पोर्ट्स का। अब देखिए कैसे हम यहाँ पे डिटेल्स फिल करेंगे। ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला था हमारी प्रीवियस स्टेप से, हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, RSS बाय pabbly से, उसी का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे। तो जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो RSS बाय pabbly जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, हमारी ट्रिगर स्टेप थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो हमारी पोस्ट का टाइटल ये था, Virat Kohli to miss remaining test against England, Rahul Jadeja back. अब इस टाइटल को मैंने यहाँ पे मैप कर दिया कुछ इस तरीके से। फिर आता है पोस्ट का कंटेंट, जो फीड की न्यूज थी वो न्यूज हम यहाँ पे मैप करेंगे। तो देखिए जो कंटेंट था हमारा वो ये था। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे तो आपको कंटेंट भी यहाँ पे दिख जाएगा, कंटेंट स्निपेट आप देख सकते हैं। इसको भी मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप कुछ इस तरीके से। इसके बाद मैं एक चीज और करूंगा, जो मेन न्यूज का लिंक है वो लिंक भी मैं यहाँ पे ऐड करूंगा। तो यहाँ पे मैं टाइप करूंगा लिंक, और जो लिंक था हमारी फीड का वो भी मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप कुछ इस तरीके से, ताकि WordPress पे जैसे ये पोस्ट क्रिएट हो और कोई लिंक ओपन करे तो ऑटोमेटिकली पूरी न्यूज उस यूजर को दिख जाए। इसलिए लिंक भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है और इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होती है क्योंकि जब भी हमारा automation, हमारा वर्कफ्लो काम करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है डेटा ऑटोमेटिकली नए डेटा से चेंज हो जाएगा। बड़ी आसान भाषा में मैं आपको समझाऊं तो जो लिंक आपने ऐड किया था RSS बाय pabbly पेज, जो स्पोर्ट्स का आपने लिंक ऐड किया था फीड का, जब भी इसमें कोई नई न्यूज अपडेट होगी अगले दिन तो ऑटोमेटिकली वो जो नई न्यूज ऐड हुई है नेक्स्ट डे, उसका जो टाइटल है, उसका जो कंटेंट है, उसका जो लिंक है, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा। अपने आप आपका वर्कफ्लो काम करेगा और WordPress पे हर दिन एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी, वो भी अपने आप। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर हम यहाँ पे डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा वर्कफ्लो काम नहीं करता। इसके बाद की जो फील्ड्स हैं ये मैंडेटरी नहीं है। स्टेटस हम रखेंगे पब्लिश, आप कोई टैग्स देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। फीचर्ड मीडिया आईडी मैं छोड़ दूंगा ब्लैंक, कोई भी मीडिया आईडी यहाँ पे मैं ऐड नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए इसको मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है ब्लैंक। फॉर्मेट हम रखेंगे स्टैंडर्ड, पिंग स्टेटस हम रखेंगे ओपन, कमेंट स्टेटस भी हमने ओपन रखा है, ऑथर आईडी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, डेट अगर आप देना चाहते हैं तो वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं। ये सब मैंडेटरी फील्ड नहीं है इसलिए मैं इसको छोड़ दूंगा ब्लैंक। डायरेक्टली मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे, तो आप देखेंगे WordPress पे ऑटोमेटिकली एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी, वो भी सेम डिटेल्स का यूज करके, सेम RSS feeds की डिटेल्स का यूज करके।
और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पांस रिसीव हो चुका है, इसका मतलब एक नई पोस्ट क्रिएट हो चुकी है WordPress पे। तो ये है हमारी पोस्ट का परमा लिंक, आप देख सकते हैं ये था हमारा टाइटल और ये था हमारा कंटेंट। आप देख सकते हैं इसका मतलब WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो चुकी है। तो चलते हैं हम WordPress के अकाउंट पे, रिफ्रेश करते हैं हमारा WordPress का अकाउंट और देखिए यहाँ पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो चुकी है, वो भी सेम डिटेल्स का यूज करके, सेम RSS feeds के डिटेल्स का यूज करके। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो पोस्ट का जो परमा लिंक है वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। इस परमा लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो सेम पोस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी और आप देख सकते हैं ये था हमारी पोस्ट का लिंक। जैसे ही आप इसको कॉपी करके न्यू टैब पे पोस्ट करेंगे तो वही पेज पे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे और आप देख सकते हैं वो पूरी न्यूज़ आपके सामने आ चुकी है। इसका मतलब जो automation हमने सेटअप किया है Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा automation बना दिया है जो वर्क करेगा हर छह घंटे में, क्योंकि RSS बाय Pabbly और Pabbly के बीच का कनेक्शन एक पोलिंग बेस्ड कनेक्शन है। तो जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो हर छह घंटे में जाके नई डिटेल्स सर्च करेगा इस लिंक पे, और वहां पे अगर कोई नई पोस्ट आई होगी, कोई नई फीड अपडेट हुई होगी तो ऑटोमेटिकली WordPress पे एक नई पोस्ट क्रिएट हो जाएगी। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के integration Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.